नमस्कार, VKBNews के सुबह के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज के हेडलाइंस पर।
दिवाली के पहले नागपुर में एक और अपराधी की हत्या, जरीपटका पुलिस स्टेशन के तहत हुई हत्या की वारदात। जनता में जनजागृति के लिए शहर पुलिस विभाग जोन दो की पेट्रोलिंग, डीसीपी विनीता साहू ने दिए जनता को संदेश। और रात को 10 बजे तक ग्रीन पटाखे ही फोड़े जाने की अनुमति, शहर पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने जारी किए निर्देश।
और अब खबरें विस्तार से।
एक और पुलिस विभाग ने दीपावली को ध्यान में रखते हुए शहर में अपराधियों की धरपकड़ तेज कर दी है। वहीं दूसरी तरफ शहर में अपराध रुकने का नाम नहीं ले रहा है। मंगलवार की रात जरीपटका थाने के समीप ही एक अपराधी को मौत के घाट उतार दिया गया। फिलहाल तो पुलिस आकस्मिक विवाद होने की बात कर रही है, लेकिन इसके पीछे साजिश भी हो सकती है। मृतक कौशल्या नगर अजनी निवासी फ्रैंक शुभनम अंथोनी बताया गया। पुलिस से प्राप्त जानकारी के अनुसार फ्रैंक मानकापुर के चर्चित मोहित पीटर हत्याकांड में आरोपी था। बताया जाता है कि वह मंगलवार की रात जरीपटका थाने के समीप खोबरागड़े चौक पर खड़ा था। इसी दौरान कुछ लोगों से उसका विवाद हो गया। गाली गलौज से शुरू हुआ झगड़ा मारपीट में बदल गया। करीब पांच से छह युवकों ने फ्रैंक को घेर लिया, उसके सिर पर बड़ा पत्थर उठाकर मार दिया। घटनास्थल पर ही उसकी मौत हो गई। खबर मिलते ही जरीपटका के थानेदार वैभव जाधव अपनी टीम के साथ मौके पर पहुंचे। फ्रैंक को अस्पताल रवाना कर दिया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। पुलिस ने बिना समय गंवाए तीन आरोपियों को हिरासत में लिया है। देर रात तक अन्य दो की तलाश जारी थी। प्राथमिक पूछताछ में आरोपी युवक गाली गलौज को लेकर विवाद होने की जानकारी दे रहे हैं, लेकिन खबर मिली है कि पिछले कुछ दिनों से फ्रैंक अपने साथी आशीष मैडी और शाहरुख की जमानत करवाने के लिए हाथ पैर मार रहा था। मैडी को मोहित के Murder में सजा हुई थी। वहीं कुछ महीने पहले शाहरुख को पुलिस ने दो माउजर के साथ गिरफ्तार किया था। खबर यह भी है कि मैडी गैंग ने एक बिल्डर की सुपारी ली थी। उसका काम तमाम करने के लिए ही माउजर लाए गए थे। इसकी भनक विरोधी गुट को लग गई थी। देर रात तक पुलिस जांच में जुटी थी। दीपावली त्योहार के मद्देनजर कोरोना व यातायात नियमों का पालन करने के लिए नागपुर शहर पुलिस जोन टू द्वारा धनतेरस के दिन बाजारों में पुलिस विभाग पेट्रोलिंग कर रहा था। जोन टू की डीसीपी विनीता साहू ने खुद सड़क पर उतरकर ट्रैफिक नियम और कोरोना के नियमों के मद्देनजर जनजागृति की। धनतेरस के अवसर पर सीताबर्डी से लेकर सदर बाजार सड़क पर पुलिस दिखाई दी। अचानक शाम को डीसीपी जोन टू के अधिकारी और पुलिस कर्मचारियों के सड़क पर उतरने से कोई अप्रिय घटना तो नहीं घटी, ऐसा सवाल लोगों के मन में चल रहा था।
लेकिन नागपुर पुलिस के जोन टू का पथक सिर्फ उतरा हुआ था जनता में जनजागृति करने। इस दौरान जोन टू की डीसीपी विनीता साहू ने नागरिकों से सतर्क रहने की अपील की।
देखिए, आज धनतेरस का दिन है और लोग बाहर शॉपिंग के लिए निकलते हैं तो सारे ही market, Sadar market, Birdie market, variety square, Gokulpeth market, Gitti Khadan square, Mankapur market, यहाँ पर हर जगह अभी भीड़ है और भीड़ में लोगों को बार-बार इसके बारे में एक जागरूकता फैलाना और अनाउंसमेंट करते रहना ज़रूरी है कि वो ट्रैफिक को डिस्टर्ब ना करें, आपस में अपना जो बिलोंगिंग्स है उनका ध्यान रखें, साथ में अगर छोटे बच्चे हो तो उनका ध्यान रखें और कोरोना के नियम जो हैं उनका पालन करें क्योंकि कोरोना अभी भी ख़त्म नहीं हुआ है। तो इसी के बारे में एक जागरूकता रखते हुए हमारा जो पूरा आरसीपी पथक है सदर पुलिस स्टेशन का और बाकी पुलिस स्टेशन का स्टाफ है, उनके साथ हमने पेट्रोलिंग किया है और लोगों में एक जागरूकता फैलाने का कोशिश किया है और साथ ही शिष्ट लगाने का भी प्रयत्न किया है।
दिवाली के दौरान शहर में कोई अप्रिय घटना न हो, इसके लिए पुलिस विभाग ने कमर कस ली है। सुप्रीम कोर्ट के निर्देशानुसार केवल कम आवाज और धुआं करने वाले ग्रीन पटाखों को ही अनुमति दी गई है। पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने बताया कि दिवाली को रात आठ से दस बजे तक ही पटाखे जलाने की अनुमति है। इसके बाद पटाखे फोड़ने वालों पर पुलिस कार्रवाई करेगी। केवल ग्रीन क्रैकर ही फोड़े जा सकते हैं। ज्यादा वायु और ध्वनि प्रदूषण फैलाने वाले पटाखों की बिक्री पर भी बंदी है, इसलिए पटाखा विक्रेताओं पर निगरानी रखने के लिए विशेष दस्ते बनाए जा रहे हैं। पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने बताया कि केवल ग्रीन पटाखों की श्रेणी वाले पटाखे ही बेचे और जलाए जाएंगे। सभी थानेदारों को अपने इलाके के पटाखा विक्रेताओं पर नजर रखने के लिए विशेष दस्ते बनाने को कहा गया है। इसके अलावा क्राइम ब्रांच की टीमें भी गश्त करेगी। जो लोग नियमों का पालन नहीं करेंगे उनके खिलाफ धारा एक सौ अट्ठासी के तहत कार्रवाई की जाएगी। पुलिस ने इसके लिए सोमवार से धारा एक सौ चौवालीस भी लागू कर दी है। कानून के प्रावधान के तहत पुलिस को कार्रवाई करने के अधिकार हैं। बाजारों में नागरिकों की भीड़ बढ़ गई है, इसलिए सभी भीड़-भाड़ वाले इलाकों में पुलिस को गश्त बढ़ाने को कहा गया है। विशेष तौर पर जेब कतरों और चोरों की जांच की जा रही है। नागरिकों से भी खरीदारी के दौरान सतर्क रहने और अपनी मौल्यवान वस्तुओं का ध्यान रखने को कहा गया है। सीपी की अध्यक्षता में सभी जोन के डीसीपी की बैठक ली गई। कोई आपराधिक घटना न हो इसके लिए असामाजिक तत्वों पर निगरानी रखने और कार्रवाई करने के निर्देश दिए गए हैं। अपने ही रिश्तेदारों और अन्य लोगों को व्यापार में पैसा निवेश कर ब्याज के तौर पर भारी मुनाफा कमाने का लालच देकर आठ करोड़ सोलह लाख की ठगी के मामले में पुलिस ने स्टील व्यवसायी पंकज नंदलाल मेहाडिया सहित पांच लोगों के खिलाफ धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया है। आरोपियों में मेहाडिया के अलावा गोलछा मार्ग सदर निवासी लोकेश संतोष जैन, कार्तिक संतोष जैन, देशपांडे लेआउट निवासी बालमुकुंद लालचंद केयाल और पंकज की मां प्रेमलता नंदलाल मेहाडिया का समावेश है। फार्मलैंड रामदासपेठ निवासी अशोक पुरुषोत्तम अग्रवाल की शिकायत पर मामला दर्ज किया गया। बताया गया कि अशोक और पंकज रिश्तेदार हैं। आरोपियों ने Mehadia sales trade corporation, messrs Nandlal Mehadia और मेसर्स लोकेश मेटेलिक्स नामक तीन फर्म की शुरुआत की।
वर्ष 2004 में पंकज ने अशोक को बताया कि उन्हें अपना व्यापार बढ़ाना है, इसके लिए मोटी रकम लगेगी। यदि वो फर्म में पैसा निवेश करेंगे तो 12 प्रतिशत ब्याज मिलेगा। अशोक को ऑफर पसंद आया। उन्होंने कुछ रकम निवेश की। आरोपियों ने उन्हें ब्याज भी दिया। इस तरह और भी लोग फर्म से जुड़ते गए। वर्ष 2004 से 2017 तक सभी को ब्याज का लाभ मिलता रहा। जिसे जो लाभ मिलता था वह कंपनी में ही निवेश कर देते थे। इस तरह वर्ष 2017 तक निवेशक कंपनी में चार दशमलव इकहत्तर करोड़ रुपए जमा करवा चुके थे। उन्हें आश्वासित लाभ के तौर पर तीन दशमलव चौवालीस करोड़ रुपए मिलने थे। वर्ष 2017 के बाद आरोपियों ने उन्हें ब्याज देना बंद कर दिया। निवेश की गई रकम वापस देने में टालमटोल की जाने लगी। आखिर पीड़ितों ने मामले की शिकायत क्राइम ब्रांच की आर्थिक अपराध शाखा से की। डीआईजी सुनील फुलारी और प्रभारी डीसीपी सारंग आवाड़ के मार्गदर्शन में इंस्पेक्टर अनिरुद्ध पुरी ने प्रकरण की प्राथमिक जांच की। सोमवार को पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ सीताबर्डी थाने में धोखाधड़ी, आपराधिक षड्यंत्र और एमपीआईडी एक्ट सहित विविध धाराओं के तहत मामला दर्ज किया। मंगलवार को पुलिस ने पंकज मेहाडिया को गिरफ्तार कर लिया। उन्हें एमपीआईडी की विशेष अदालत में पेश किया गया। न्यायालय ने पंकज को 5 नवंबर तक पुलिस हिरासत में रखने के आदेश दिए। पुलिस ने नागरिकों से अपील की है कि उपरोक्त तीनों फर्म में निवेश के नाम पर किसी से धोखाधड़ी की गई है तो इंस्पेक्टर पुरी से संपर्क करें।
वक्त हो चला है एक ब्रेक का, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए,
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Break के बाद आपका स्वागत है।
रामदास पेठ के होटल सेंटर पॉइंट में आयोजित बर्थडे पार्टी में दो गुटों के बीच विवाद हो गया। युवती के साथ हुई बदसलूकी पर एक गुट ने युवक पर हमला बोल दिया। शराब की बोतल से सिर पर वार कर युवक को जान से मारने का प्रयास किया गया। जख्मी युवक मनीष नगर निवासी यश राजकुमार शर्मा बताया गया। उसका उपचार निजी अस्पताल में चल रहा है और हालत चिंताजनक बताई जा रही है। हालांकि 22 वर्षीय युवती की शिकायत पर पुलिस ने यश के खिलाफ भी मारपीट और छेड़खानी का मामला दर्ज किया है। युवती के दोस्त सौरभ घोड़े ने अपनी बर्थडे की पार्टी होटल सेंटर पॉइंट में आयोजित की थी। देर रात तक ड्रिंक्स के साथ नाच गाना चलता रहा। यश भी पार्टी में हिस्सा लेने आया था।
सुबह साढ़े चार बजे के दौरान यश थक कर सोफे पर बैठ गया। उसने अपने पैर सोफे के ऊपर रखे थे। तभी युवती के मित्र साहिल ने यश को सोफे से पैर हटाने को कहा। इस बात पर दोनों का विवाद हो गया। यश ने युवती के दोस्त के साथ मारपीट की। युवती उसे बचाने गई तो यश ने उसके साथ भी बदसलूकी की। पार्टी का माहौल बिगड़ गया और लोग अपने अपने घर लौटने लगे। पार्टी के बाद यश और उसके दोस्त सौरभ कुलकर्णी व राहुल निखाड़े होटल ही ठहर गए। तीनों होटल के रूम नंबर 5508 में रुके थे। साहिल ने अपने साथियों को मारपीट और घटना की जानकारी दी। इसके बाद साहिल और उसके साथी राजा रंगूनवाला, सोहेल रंगूनवाला, जैन, राजा शरीफ, तौसीफ फैजल, सैफ रंगूनवाला, यश गावंडे, विनय भांगे और अन्य ने यश की तलाश शुरू कर दी। सुबह साढ़े पाँच बजे के दौरान यश के रूम में होने की जानकारी मिलते ही सभी रूम में दाखिल हुए। यश के साथ जमकर मारपीट की गई। बीच बचाव करने आए लोगों को भी मारा गया। आरोपियों ने बियर की बोतल से यश के सिर पर और हाथ पर वार कर जान से मारने की कोशिश की। यश वहीं बेहोश होकर गिर पड़ा और आरोपी फरार हो गए। यश को तुरंत उपचार के लिए निजी अस्पताल ले जाया गया। उसकी हालत गंभीर है। पुलिस ने यश के दोस्त सौरभ कुलकर्णी की शिकायत पर साहिल और उसके साथियों पर हत्या के प्रयास का मामला दर्ज किया है। विकास शुल्क वसूलने के बावजूद क्षेत्र का विकास नहीं किए जाने को लेकर हाईकोर्ट में सैकड़ों पीड़ितों की ओर से याचिका दायर की गई, जिस पर सुनवाई के दौरान न्यायाधीश सुनील शुक्रे और न्यायाधीश अनिल पानसरे ने याचिका में कुछ सुधार करने की स्वतंत्रता प्रदान की। साथ ही याचिका में सुधार के साथ ही महानगर पालिका और अन्य को नोटिस जारी कर चार सप्ताह में जवाब दायर करने के आदेश भी दिए। उल्लेखनीय है कि लगभग 400 याचिकाकर्ताओं की ओर से हाईकोर्ट में याचिकाएं दायर की गई, जिसमें याचिकाकर्ता मेसर शिव साई डेवलपर्स ने याचिका में बताया कि विकास शुल्क के नाम पर महानगर पालिका द्वारा उनसे पैंसठ लाख रुपए की निधि वसूली गई, किंतु अब तक विकास नहीं किया गया। इसके लिए ज्ञापन दिए जाने पर राज्य सरकार से विकास निधि प्राप्त होने के बाद विकास करने की वकालत की जा रही है, जिससे प्रतिवादी पक्ष को उचित आदेश देने का अनुरोध अदालत से किया गया। याचिकाओं में तकनीकी खामियां होने का हवाला देकर सर्वप्रथम इनका निवारण करने के लिए हाई कोर्ट के समक्ष 400 मामलों को एक साथ रखा गया था। इस पर याचिकाकर्ताओं के वकील का मानना था कि कुछ याचिकाकर्ताओं पर कार्यालय की ओर से आपत्ति जताई गई है, किंतु बारीकी से देखा गया तो इनमें किसी तरह की आपत्ति नहीं है। अदालत का मानना था कि इस तरह से यदि सर्वप्रथम कार्यालय की आपत्ति का निवारण करने के आदेश दिए गए तो बेवजह याचिकाएं खारिज भी हो सकती हैं। इस तरह से याचिकाकर्ताओं पर अन्याय हो सकता है। कुछ याचिकाकर्ताओं में रबर स्टैम्प पेज के ऊपरी स्तर पर लगाया गया है। भले ही ये उचित न हो, लेकिन इसका कार्यालय द्वारा ही निराकरण किया जा सकता है। जुडिशियल रजिस्टर को आदेश देते हुए अदालत ने कहा कि कुछ आपत्तियों पर कार्यालय ही निर्णय ले सकता है। अदालत ने आदेश में स्पष्ट किया है कि इस तरह की आपत्तियों को लेकर कार्यालय को समझाने के लिए यदि बार को स्वतंत्रता दी जाए तो कई समस्याएं हल हो सकती हैं, किंतु ऐसा संभव नहीं है। इसके साथ ये भी वास्तविकता है कि कई आपत्तियां वैध होती है। प्रत्येक मामले में सटीक न्याय व्यवस्था के लिए इन आपत्तियों का निवारण अनिवार्य होता है। अतः संबंधित याचिकाओं के वकीलों को रजिस्ट्रार के पास अपना पक्ष रखने की स्वतंत्रता भी प्रदान की है।
प्रत्येक व्यक्ति को समय पर उपचार और स्वास्थ्य सुविधाएं मिलना जरूरी है। शहर की गरीब जनता की सेवा के लिए महानगर पालिका ने वंदे मातरम जन स्वास्थ्य केंद्र शुरू किया है। इस केंद्र से गरीब और जरूरतमंदों को समय पर नाममात्र दरों में स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध होगी। जन स्वास्थ्य के लिए महानगर पालिका की ये महत्वपूर्ण पहल होने की आशा केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने जताई। स्वतंत्रता अमृत महोत्सव वर्ष के अवसर पर महानगर पालिका की ओर से शहर के गरीब वर्ग के लिए वंदे मातरम जन स्वास्थ्य केंद्र की शुरुआत की गई है। भीवसनखोरी भीमसेना नगर बौद्ध विहार में स्थापित इस केंद्र का केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के हाथों लोकार्पण किया गया। गडकरी ने कहा कि यदि शरीर स्वस्थ रहा तो जीवन में प्रगति की जा सकती है, जिसे स्वास्थ्य की चिंता करने के लिए महानगर पालिका की ओर से इन जन स्वास्थ्य केंद्र को बस्तियों में खोला जा रहा है। केंद्र के माध्यम से लोगों को समय पर प्राथमिक उपचार मिल सकेगा। यहाँ पर स्वास्थ्य सुविधा सुचारू रखने के लिए परिसर के लोगों ने भी सहयोग करना चाहिए। स्वास्थ्य के साथ ही परिसर के छात्रों को उच्च स्तर की शिक्षा प्रदान करने के लिए निकट भविष्य में प्रयास किए जाएंगे। बस्तियों में सड़कों की मरम्मत के लिए सांसद निधि से आवश्यक निधि उपलब्ध कराने का आश्वासन भी गडकरी ने दिया। प्रास्ताविक करते हुए महापौर दयाशंकर तिवारी ने कहा कि कोरोना महामारी में स्वास्थ्य सेवाओं की किल्लत सभी क्षेत्रों में देखी गई। गरीब से लेकर अमीरों को भी इसकी आंच झेलनी पड़ी है। शहर के प्रत्येक व्यक्ति को उत्तम दर्जे की सुविधा मिल सके, समय पर प्राथमिक उपचार दिया जा सके, इसके लिए जिन हिस्सों में स्वास्थ्य सेवाओं की कमी है, ऐसी जगहों पर जन स्वास्थ्य केंद्रों को खोला जा रहा है। विशेष रूप से झोपड़पट्टी क्षेत्रों में 75 हेल्थ पोस्ट तैयार करने की संकल्पना है। देश के शहीद जवानों के नाम पर हेल्थ पोस्ट होंगे। कनान जल शुद्धिकरण केंद्र से शहर की ओर आने वाली 900 मीटर चौड़ी मुख्य जलवाहिनी महामेट्रो के ठेकेदार द्वारा वर्धमान नगर के पास डिप्टी सिग्नल रेलवे फाटक के करीब फोड़ दी, जिससे जलवाहिनी को भारी नुकसान पहुंचने की जानकारी महानगर पालिका के जल प्रदाय विभाग की ओर से दी गई। महानगर पालिका के अनुसार जलवाहिनी क्षतिग्रस्त होने के कारण जहां मंगलवार को लकड़गंज जोन और नेहरू नगर जोन अंतर्गत 16 टंकियों को जलापूर्ति नहीं हो पाई, वहीं बुधवार को भी इन 16 टंकियों की जलापूर्ति बाधित रहेगी। दीपावली के त्योहार को देखते हुए महानगर पालिका और ओसीडब्ल्यू द्वारा सुधार कार्य जलापूर्ति सुचारू करने के लिए युद्ध स्तर पर काम किया जा रहा है। महानगर की ओर से बताया गया कि महामेट्रो रेल के ठेकेदार की ओर से डिप्टी सिग्नल के पास आरयूबी और आरओबी का काम किया जा रहा है। इस कार्य के दौरान गंभीरता नहीं बरतने के कारण जलवाहिनी लीकेज हो गई, जिससे भारी मात्रा में पानी की क्षति हुई है। इस क्षति को रोकने के लिए कन्हान जल शुद्धिकरण केंद्र से आ रही 1300 एमएम और 600 एमएम की जलवाहिनी से पंपिंग पूरी तरह से बंद कर दी गई है। यही कारण है कि मंगलवार को अचानक जलापूर्ति बंद हो गई। चूंकि इन दोनों जोन में टंकियों की जलापूर्ति ही बंद हुई है, अतः टंकियों से टैंकर द्वारा होने वाली जलापूर्ति भी पूरी तरह बाधित रहेगी।
तो सुबह के प्राइम टाइम News में अभी इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।